एक सही girl as a girlfriend as a wife आपके लाइफ में बहुत ज़्यादा happiness लाती है और आपको motivate करके बहुत ज़्यादा grow करवाती है और एक गलत girl as a girlfriend as a wife आपको demotivate करती है, आपको mentally, physically weak करती है और आपको बरबाद करके चली जाती है आज मैं आपको बताने वाला हूँ 9 signs of perfect girlfriend और wife अपनी girlfriend wife में ये 9 signs check कर लेना या फिर होने वाली है तो भी check कर लेना वरना बरबाद हो जाओगे और ये जो 9 signs मैं तुम्हें बताने वाला हूँ ये perfect girlfriend, perfect wife की निसानी है इस girl को ना कभी भी अपनी life से जाने मत देना, मत खोना इससे basically होता क्या है आजकल की girlfriend, आजकल की wife वहाँ ज़्यादा नोटंगी करती है sorry girls माफ करना but आजकल की wife को एक driver चाहिए, एक cook चाहिए, एक knocker चाहिए as a husband, और girlfriend को एक ऐसा बंदा चाहिए, जो बात करें उनसे, उनको shopping करा है, उनका driver बन के रहे और उनको नए-ने dishes खिला है, तो ऐसी बंदिना कसम से आपके लिए सही नहीं है, इसको side करो जो लड़की आपके काम को नहीं समझती है, वो नहीं समझती है कि आप busy हो, आप busy person हो, वो आप पर हमेशा गुसा रहती है कि यार, time नहीं देते तो, ऐसी girlfriend आपके लिए सही नहीं है क्योंकि हम सब लाइफ में grow करना चाहते है, जो लड़की आपको grow करने में मदद नहीं कर रही है, वो आपके लिए perfect नहीं है कुछ ऐसे लड़कियां होती है, जिनको आपके busy रहने पर बहुत सिकायत होता है, एक call मिस कर दो अगदम आग बबुला हो जाएंगी तो यह लड़की आपके लिए perfect नहीं है, यह आपको समझ नहीं रही है, जबकि वो लड़की जो आपके लिए perfect है, वो आपको समझेगी, आपके goals को समझेगी, वो आपके time boundation को समझेगी और कहीं ने कहीं आपको support करेगी आपको goal को लेकर तो ये लड़की आपके लिए perfect है देखो जो आपके पास बहुत सारा पैसा आ जाएगा बहुत ज़्यादा success होगा आपके पास तब आपके पास बहुत सारी बंदिया होंगी लेकिन वो goal डेगर होंगी लेकिन जो लड़की सचा प्यार करती होगी आपसे आपके tough situation में आपको motivate करेगी जब किसी tough situation में होगे तब वो आपको motivate करेगी आगे बढ़ने के लिए ये आपको हमेशा motivate करती रहेगी grow करने के लिए देखो एक perfect इंसान वो नहीं होता जो आपके सुख में ही साथ है एक perfect इंसान वो होता है जो आपके सुख और दुख दोनों में साथ है वैसे ही एक perfect girlfriend वो होगी जो आपके सुख और दुख दोनों में साथ देगी दुख में आपको motivate करेगी grow करने के लिए और सुख में आपको appreciate करेगी कि तुमने यार बहुत कुछ उखाड़ा है आपने life में वही है एक perfect girlfriend देखो normally ये point girlfriend पर अपलाई होती है लेकिन आपका मैंने है तो आप wife पे भी कर सकते हो देखो basically एक girl को न चाहिए कि वो अपना bill खुद पे करे लेकिन आजगल की girl खुद को independent बताती है लेकिन bill पे करने के time पीछे हड़ जाती है एक perfect girlfriend कभी भी आपका पैसा ज्यादा खर्चा नहीं कराना चाहेगी वो चाहेगी कि वो अपने तरफ से भी contribute करे अगर वो बोलती भी है ना कि मैं contribute कर रही हूँ निकालती है पैसा ऐसा नहीं कि बोल के चुप हो गई निकालती है पैसा तो वो perfect है विगाज लड़ियों के हाथ से पैसा जल्दी नहीं निकलता है एक perfect girl as a girlfriend as a wife आपको पूरी तरह से support करेगी मालों आप कही down हो रहे हो या आपको इस तरह support करेगी कि आप एकदम से उपर उठ जाओगी for example आप उने friends के साथ बैठे हो या आप उसके friends के साथ बैठे हो मालों कोई आपके साथ मस्ती करता है आपको नीचे दिखाने की course करता है ये लड़की आपके लिए लड़ जाएगी ये लड़की आपके लिए लड़ जाएगी fix है ये किसी से भी लड़ जाएगी आपके लिए क्योंकि ये आपको बहुत ज़ादा प्यार करती है आपको बहुत ज़ादा support करती है एक सच्चा partner वो होता है जो आपको गिरते देख आपको criticize न करे क्यार तुम्हें चलना नहीं आता आपको support करें आपको चलना सिखाए जो इंसान आपको चलना सिखा रहा है न जो इंसान आपको support कर रहा है न हर चीज में वो इंसान आपके लिए perfect ही होगा समझ लो ऐसी गल आपसे इतना ज़ादा प्यार करेगी इतना ज़दा प्यार करेगी कि कोई आपको नीचे दिखाने की कोशिस करेगा वो इसका सबसे बड़ा दुस्मन होगा पॉइंट नमर फाइब बताओं उससे पहले आप मुझे इंस्टाग्राम, फेस्बुक, ट्विटर पर फॉलो कर लें क्योंकि आप ही लोग तो मेरी फैमली हो यार जाओ फॉलो करो मुझे अच्छा लगेगा कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनके साथ वक्त कब बीच जाता है, कैसे बीच जाता है, पता ही नहीं चलता वो हमेशा हमें motivate करते रहते हैं, हमेशा हमें appreciate करते रहते हैं, उनके साथ में हम best happiness feel करते हैं, हमें पता ही नहीं चलता वक्त कब बीचता है The best thing जो उनमें होता है वो हमें कभी भी जज नहीं करते हम जैसे हैं हमें accept किया जाता है हमें appreciate किया जाता है हमें समझाया जाता है हमें बुझाया जाता है हमें कभी जज नहीं किया जाता है हमें कभी नीचा नहीं दिखाया जाता है ऐसा इंसान अगर आपके life में है ऐसी परफेक्ट होगा, अगर आपके लाइफ में कोई ऐसा इंसान आ जाता है, जिसके साथ वक्त कब बीच जाता है, पता ही नहीं चलता, तो आप बहुत लखी हो, ऐसे इंसान बहुत रेर केस में मिलते हैं, और आपकी लाइफ ना बहुत ही मौज में कटने वाली, अगर ये इंस करती है, आपको आप बोलती है, तो ऐसे लड़की बहुत ही रेर मिलती है, खेर आप तो बहुत दूर की बात हो जाती है, आप नहीं भी बोले कोई दिक करती है, लेकिन रिस्पेक्ट अगर करती हो, जनुरली दिल से रिस्पेक्ट करती हो, अपने फ्रेंस को प्राउड होक आपको serious लेगी और सबसे बड़ी चीज कुछ भी हो जाए वो आपके साथ कभी भी बुरा बरताओ नहीं करेगी आपके साथ हमेशा humble रहेगी तो ऐसी लड़की ना कसम से बहुत कम मिलती है देखो एक best friend ही है जो हमारे सारे राज जानता है कौन मेरा दोस्त है क्या चीज से मुझे खुशी मिलती है क्या चीज से मुझे दुख होता है मेरे favorite dishes मेरा favorite color मेरे favorite bike मेरे favorite car हर चीज एक best friend को पता होता है वो हमारे साथ घूमता है, फिरता है, मौज मस्ती करता है, टीज करता है, हर चीज वो शेर करता है, like एक best friend ना, best होता है, तो अगर आपकी बंदी, जो आपकी girlfriend है, आपकी wife, बिल्कुल एक best friend की तरह है न, तो कसम से भाई, आप बहुत लगी है, as a girlfriend, as a wife, अगर एक girl आपकी best friend बन जाती है, तो ये समझ लो कि इस से अच्छा कुछ भी नहीं है, आप से लगी कोई नहीं है, क्योंकि friendship का bond बहुत strong होता है, ये कभी भी break नहीं होता, वो हमेशा आपको support करेगी, हमेशा आपकी साथ रहेगी, वो आपकी बुरे वक्त में साथ देगी, अच्छे वक्त में tease करेगी, मस्ती करेगी, आपके साथ flirt करेगी, ये समझो कि आपको पूरी दुनिया उसी में दिखाए देरे लेगा, दिल अच्छा दिमाग तेज, वो क्यों? दिल अच्छा दिमाग तेज, क्योंकि आपके आज पास, दोस्त भी रहते हैं, दुस्मन भी रहते हैं, दोस्तो के लिए दिल साफ रखना है, और दुस्मनों के लिए दिमाग को तेज रखना है, कभी भी यूज़ करना पड़ सकता है, तो हमेसा धियान रखना आपकी बंदी कानत दिल अच्छा हो, और दिमाग तेज हो, आपकी family के लिए उसका दिल बहुत अच्छा हो, आपके दोस्तो अगर आप अखेले रहोगे तो कहीं ने कहीं आप हार सकते हों तो आपको एक मजबूत पार्टनर की ज़रुरत बढ़ती है लाइक में एक मजबूत पार्टनर बहुत जरूरी होता है तो वो बंदी जो दिमाग से तेज होगी वो आपको सपोर्ट करेगी हर तरह से देखो सिंपल सा कॉंसेप्ट है हम सबसे ज़्याद किस पर ट्रस्ट करते हैं पहला अपनी फैमिली दूसरा अपनी वाइफ अपनी गर्ल्फरेंड वो इंसान अगर आपके लिए लॉयल नहीं है तो आपको कहीं भी कहीं से भी बरबाद किया जा सकता है तो हमेशा याद रखना जो इंसान जिसके साथ आप टायमे स्पेंट कर रहे हुग देख लो कि वो अपके लिए लॉयल है या नहीं अगर वो इंसान अपके लिए लॉयल नहीं है तो छोड़ दो क्योंकि एक परफेक्ट गर्फरेंड हमेशा आपके लिए लॉयल रहेगी वो दूसरे के बारे में सोचेगी भी नहीं, दूसरे की तारीब भी नहीं करेगी आपके सामने में. एक loyal girlfriend बहुत सही होती है यार. तो आप notice कर लेना कि आपकी girlfriend loyal है या नहीं. या फिर जिस भी बंदी को पटा होगे, याद रखना कि वो loyal हो आपके लिए. अगर loyal नहीं होगी तो आपके लग जाएंगी. एक loyal girlfriend के सामने अमीर से अमीर बंदा आजाए, handsome से handsome बंदा आजाए, वो इसको accept नहीं करेगी. Just like पतिवृता औरत. I hope आपको वीडियो बसंद आई होगी. लाइप में कोई भी problem है, कोई भी परिसानी है, advice चाहिए, mentor की ज़रत है. My tips to be consultancy service यूज़ करो. थोड़ा से पी करना पड़े का, लेकिन content बहुत ही जवर्दस मिलेगा. मैं personally आपसे बात करता हूँ हुआ. वीडियो बसंद आया, like करें, चैनल को subscribe करें, बलाई गंद में क्योंकि ये तो बिल्कुल फ्री है, और वीडियो को दबा के शेर करो यार, प्लीज. थांक्स वाचिंग गाइज, लव यूव और.